Hello students, आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हेडिंग नंबर 5.6 Ideal Gas Equation के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हम बात जो कर चुके हैं वो बॉयल्स लॉ के बारे में बात कर चुके हैं, चार्ल्स लॉ के बारे में बात कर चुके हैं, एवोगाद्रो लॉस के बारे में हम बात कर चुके हैं प्रीवियस कुछ लेक्चर्स में। आज जो हम बात करने वाले हैं वो Ideal Gas Equation के बारे में बात करेंगे। Ideal Gas Equation actually कहते कैसे हैं, ये होती कैसे कैसे है। तो Ideal Gas Equation जो होती है वो आपके थ्री लॉज पर डिफरेंट थ्री लॉज पर डिपेंड करती है जो हम प्रीवियस में पढ़ चुके हैं। इन इन थ्री लॉज को कंबाइंड कर कर एक सिंगल इक्वेशन बनाई जाती है। कौन कौन से लॉ? बॉयल्स लॉ का इस्तेमाल करके, चार्ल्स लॉ का इस्तेमाल करके, एवोगाद्रो लॉ का इस्तेमाल करके इनके कॉम्बिनेशन से एक नई सिंगल इक्वेशन बनाई जाती है। उसी नई सिंगल इक्वेशन को Ideal Gas Equation कहते हैं। डेफिनेशन अगर आप लिखना चाहते हैं तो डेफिनेशन लिख सकते हैं जो यहाँ दे रखी है। The three laws which have we learned till now can be combined together in a single equation which is known as ideal gas equation. अब कौन कौन से से बनेगी? एक कांस्टेंट टेम्परेचर हम जानते हैं कि एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर T and N, यानी कि कांस्टेंट टेम्परेचर पर T और N, T और N जो होता है बॉयल्स लॉ के अनुसार जो रिलेशनशिप निकल कर आता है कि V is directly proportional to one upon P। एक कांस्टेंट P and N पर V is directly proportional to T, जैसे हम चार्ल्स लॉ कहते थे, same as Avogadro law, V is directly proportional to N। अब इसी के कॉम्बिनेशन से हमने किया क्या कि V को हमने बराबर दिखाया। अब ये V, V है आपके, ठीक है, ये तीन जगह से आपको V भी दिखाई दे रहा होगा, ये रहा, इसको ही हमने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दिखाया इन सब कॉम्बिनेशंस के, वन अपॉन पी के, एन और टी के, ठीक। V is directly proportional to 1 upon P, V is directly proportional to T, V is directly proportional to N। इन्हीं के कॉम्बिनेशन से एक नई इक्वेशन बना दी जो हो गई आपकी V is directly proportional to N T upon P। Okay, अब प्रोपोर्शनल उठाएंगे तो कोई ना कोई कांस्टेंट हमें लेना पड़ेगा, तो ले लिया हमने कांस्टेंट। कांस्टेंट जो है आपका यहाँ R है, R अगर कांस्टेंट है तो R को कहेंगे क्या, तो R आपका प्रोपोर्शनली, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है जो ये दे रखा है यहाँ, प्रोपोर्शनली कांस्टेंट है, तो R को अगर हम रिमूव करना चाहें, R को अगर हम रिमूव नहीं करते हैं तो यहाँ से एक इक्वेशन निकालने की कोशिश करते हैं, एक इसके थ्रू जो रीअरेंजमेंट किया जाएगा, रीअरेंजिंग की जाएगी इक्वेशंस की, और जो इक्वेशन बनेगी उसी को एक्चुअल में Ideal Gas Equation कहा जाएगा। कौन सी ideal gas equation? PV equal to N R T.
P V equal to N R T. P को इधर ट्रांसफ़र किया गया, यानी कि ये वाला जो P था वो यहाँ ट्रांसफ़र किया गया, ये हो गया पी वी, और ये वाली कॉम्बिनेशन बन गई एन आर टी। अब यहाँ से आर की वैल्यू निकालने तो क्या निकल कर आएगी, P V upon N T, where R is R is called a gas constant. R को हम कह रहे हैं गैस कांस्टेंट। ये जो दे रखा है आपका, आर को क्या कह रहे हैं हम, गैस कांस्टेंट कह रहे हैं। It is same for all gases, ये सभी गैसेस के लिए सेम रहेगा। Therefore it is also called universal gas constant. इसको क्या कहा जाएगा, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट भी कहा जाएगा, जो फिगर 5.17 में, यानी इस वाले इक्वेशन को यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट कहा जाएगा और इसी को हम ideal Gas Equation कहते हैं। ठीक, इसी को ideal Gas Equation कहते हैं। अब इसी में करें क्या हम कि इसी के थ्रू से हमने V की वैल्यू निकाल ली, और V की वैल्यू निकालने के बाद यहाँ R की वैल्यू निकालने के लिए N की वैल्यू रखी, R की वैल्यू रखी, T की वैल्यू रखी और P की वैल्यू रखी। इसे कैपिटल R निकाल लिया हमने। एक एस टी पी कंडीशन पर जो यूज़ किया जा रहा है 0 डिग्री सेल्सियस से 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक R की वैल्यू जो फाइंड की जा रही है वो R की वैल्यू निकल कर आ रही है आपकी 8.20578 multiplied by ten of the power minus two litre atmospheric per kilo mole. ठीक, अब ये जो रिलेशनशिप बनकर आया, जो रिलेशन बना आपका, ideal gas equation is a relation between four variables. Ideal gas equation जिसने रिलेशन बनाया फोर वेरिएबल्स के बीच में और इस किसी भी गैस के स्टेट को डिस्क्राइब किया, और उसी गैस के स्टेट को डिस्क्राइब करना ही क्या कहलाती है, इक्वेशन ऑफ गैस। उसको हम क्या कहते हैं, इक्वेशन ऑफ गैस कहते हैं। अब ये दे रखे हैं इनमें कि P V upon B V, P V P one upon B one, P one V one upon T one equal to N R and P two B two upon T two equal to N R. Same है, दोनों एन आर एन आर हटा देंगे, यानी कि एन आर और एन आर की दोनों की वैल्यू सेम है तो ये वैल्यू सेम रख देंगे यहाँ। फिगर 5.19, फिगर 5.19 जो इक्वेशन है, ये वाली जो इक्वेशन दे रखी है, इसी को कहा जाता है आपका कंबाइंड गैस लॉ। इसी को क्या कहते हैं, कंबाइंड गैस लॉ आपका कहा जाता है। ठीक, देखिए नेक्स्ट हेडिंग 5.6.1। 5.6.1 क्या कह रहा है कि density and molar of a gaseous substance, density and Molar of a gaseous state. अब इसी में करना क्या है, जो ideal Gas Equation थी उसको रीअरेंज करना है हमें। वो क्या थी आपके ideal gas solution, ideal gas equation क्या थी, P V equal to N R T. यहाँ से ये हमने ले लिया कि एन अपॉन वी, ये वी इधर पहुंचा दिया और ये आर इधर पहुंचा दिया, यानी आर ये इधर पहुंच गया, तो N upon V equal to P upon R T, जो कि यहाँ दे रखा है आपका, ये दे रखा है। अब इसमें करना क्या है, एन की रिप्लेसमेंट पर आपको small M upon capital M put करना है। पुट कर देंगे वही M upon small N, small M upon capital M V equal to P upon R T, figure 5.20, यानी एक, एक अलग इक्वेशन बन गई। अब एम अपॉन वी की जगह रख दिया उसने डी, क्योंकि वो डेंसिटी को डिफाइन करता है। D upon capital M equal to P R T. अब यहीं से एक इक्वेशन और निकलेगी जिसे मोलर मास गैस कहा जाएगा। ये जो निकल कर आई capital M equal to D R T upon P, इसको ही मोलर मोलर मास गैस कहा जाएगा, जो कि ऊपर दे रखा है molar mass of a gaseous substance. यही डेंसिटी और मोलर मास गैसियस सब्सटेंस निकल कर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, Dalton's law of partial pressure. Dalton's law क्या होगा किसी भी पार्शियल प्रेशर का, तो डाल्टन्स लॉ जो हमने प्रीवियस, अ, लेक्चर्स में पढ़ा था उसी को लेकर एक स्टेटमेंट है जो यहाँ ब्लैक कलर से दे रखा है, वही आपको नोट डाउन करना है, वही आपको नोट डाउन करना है। क्या करेंगे नोट डाउन, हेडिंग डालेंगे Dalton's law of partial pressure, heading note करेंगे और उसमें लिखेंगे कि the total pressure exerted by the mixture of non reactive gases is equal to the sum of partial pressure of individual gases. जो टोटल प्रेशर एक्सर्ट करेगा किसी भी मिक्सचर का नॉन रिएक्टिव गैसेस के थ्रू, वो बराबर होंगे अपने अपने पार्शियल और इंडिविजुअल गैसेस के सम के। यानी अगर आपको पी टोटल लगाना है किसी कांस्टेंट टी और किसी कांस्टेंट टेम्परेचर पर और वॉल्यूम पर, तो पी टोटल जो निकल कर आएगा वो निकलेगा P one plus P two plus P T, यानी अपने अपने पार्शियल प्रेशर के सम के बराबर होगा ओरिजिनल प्रेशर। ड्राई गैस के लिए अगर फाइंड करना हो, P dry gas equal to अगर फाइंड करना हो तो टोटल में से आप एक्वस टेंशन को घटा दीजिए, निकल आएगा आपका पी ड्राई गैस। अब ये एक फिगर भी आपको नोट डाउन करना है, ये जो टेबल दे रखी है ना, ये Aqueous tension of water, water pressure as a function of temperature, ये भी आपको नोट डाउन करनी है। Partial pressure in terms of mole fraction, mole fraction में अगर पार्शियल प्रेशर ये पार्शियल प्रेशर टर्म्स में अगर मोल फ्रैक्शन को डिफाइन किया जाए तो मोल फ्रैक्शन जो डिफाइन होगी वो P one equal to N one R T upon V, N one R T upon V में डिफाइन होगी। पी टू कुछ इस तरीके से निकलेगा और P T, P, P three कुछ इस तरीके से निकलेगा। पी टू की वैल्यू यानी एन टू सेम है, P V equal to N R T लगाना है, उसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड, फर्स्ट के लिए फर्स्ट, सेकंड के लिए सेकंड, थर्ड के लिए थर्ड। अब इसी में पी टोटल निकालें तो पी टोटल क्या निकल कर आएगा, P one plus P two plus P three. जो वैल्यू निकल कर आई उन सबको प्लस कर दो, उन सबको प्लस कर देंगे तो एक वैल्यू और कंसिस्ट होगी, वो ये रहेगी कुछ। यहाँ से एन वन, एन टू और एन थ्री, इसमें से आर टी अपॉन वी सब में कॉमन है, R T upon R T upon V सब में कॉमन है तो वो निकालेंगे, N one plus N two plus N three, ये रह जाएगा आपका। अब दोनों तरफ क्या करें आप, पी वन से on dividing P one by P total we get, P one और पी टोटल से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा क्या, पी वन और पी टोटल से लेफ्ट हैंड साइड में डिवाइड किया और पी, पी वन और पी टोटल से राइट हैंड में हमने डिवाइड किया, तो ये कुछ इक्वेशन बनकर आ गई। अगर प्योर एन की बात करेंगे तो एक्स यहाँ कोई आपका मोल फ्रैक्शन है फर्स्ट गैस के लिए, तो कैपिटल एन या पूरे एन की जो वैल्यू निकल कर आएगी वो क्या निकल कर आएगी, N equal to N one plus N two plus N three. X यहाँ आपका कोई मोल फ्रैक्शन है किसी भी गैस का। Partial paper, partial vapour pressure यानी कि पी वन की अगर हम वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करें तो जो पार्शियल वेपर प्रेशर होगा, पार्शियल वेपर प्रेशर जो होगा वो अपने ही प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बराबर होगा। ये पहले गैस के लिए निकल आया उधर, ये अभी आपको नोट करना, ये पहले गैस के लिए, ये दूसरी गैस के लिए निकल कर आया और ये तीसरी गैस के लिए निकल कर आया। अगर जनरल इक्वेशन लिखने की कोशिश करें तो P I equal to X I B total, X I की वैल्यू रखते चलेंगे और एक्स यहाँ कोई आपका मोल फ्रैक्शन है जो अलग अलग इंडिविजुअल फोर्सेस को एक्सेप्ट करके चल रहा है। ठीक, नेक्स्ट है आपकी kinetic molecular theory of gases, ये देखते हैं।